Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे बच्चों, नीट का एप्लीकेशन फॉर्म इस बार दो फेज में भरा जा रहा है। फर्स्ट फेज में आपकी जो पर्सनल डिटेल है, रजिस्ट्रेशन है, application form है, इमेज upload है और फीस पेमेंट है। तो ये सेवन्थ अगस्त ट्वेंटी वन तक भरा जाएगा। इसके बाद आपका एग्जाम लगेगा। एग्जाम लगने के बाद में Second phase नीट का रिजल्ट डिक्लेयर होने से पहले फिल किया जाएगा या फिर आप स्कोर कार्ड डाउनलोड करेंगे तब ये फिल किया जाएगा। ये बाद में एनटीए द्वारा बता दिया जाएगा कि कब आपको ये फॉर्म फिल करना है Second phase का। तो फर्स्ट फेज़ की डिटेल मैंने बता दी थी, इसका डिटेल्ड वीडियो बता चुका हूँ कि आपने स्टेप बाय स्टेप कैसे फिल करना है। जैसे ही आप फर्स्ट स्टेज का फॉर्म कंप्लीट कर देंगे, कंफर्मेशन पेज का प्रिंट ले लेंगे, तो उसके बाद आप एग्ज़ाम दे पाएंगे नीट का। तो नीट का एग्ज़ाम देने के बाद आपको Second phase कंप्लीट करना है, जब एनटीए एक शेड्यूल देगा कि इस तारीख तक आप Second phase कंप्लीट कर दें। तो आपको अभी एग्ज़ाम से पहले फर्स्ट फेज़ ही फिल करना है। फर्स्ट फेज़ की डिटेल मैं आपको बता चुका हूं कि कैसे कैसे आपने करना है। तो रजिस्ट्रेशन सबसे पहले हम इस को चार फेज में पूरा करेंगे, सॉरी चार स्टेप में पूरा करेंगे फर्स्ट फेज के रजिस्ट्रेशन को। इसमें रजिस्ट्रेशन, application form, थर्ड में इमेज upload और फोर्थ में फीस पेमेंट, उसके बाद कंफर्मेशन पेज का प्रिंट ले लेंगे। तो रजिस्ट्रेशन पेज के अंदर personal detail, present address, permanent address, इसके बाद में चूज पासवर्ड और सिक्योरिटी पिन के पार्टिकुलर्स थे, ये हमने फिल कर लिए होंगे या फिर हम सात अगस्त ट्वेंटी वन तक फिल कर लेंगे इनको। इसके बाद में एप्लीकेशन पेज के अंदर पर्सनल डिटेल डाली थी हमने, फिर अप्लाई फॉर्म में किस किस के लिए हमने ये एजुकेशन एग्ज़ाम सिटी कौन सा है, सिटी चॉइस किया था हमने। इसके बाद में एजुकेशनल डिटेल में ट्वेल्थ की डिटेल डाली थी और फिर अपलोडिंग Documents में हमने फ़ोटो, सिग्नेचर, थंब इम्प्रेशन और सेल्फ डिक्लेरेशन अगर जे एंड के से हैं तो ये upload किए थे। उसके बाद में फ़ीस पेमेंट करके हमने कंफर्मेशन पेज का प्रिंट ले लिया था। तो ये तो स्टेप था इसका फर्स्ट फेज़ का। अब इसका सेकंड सेट भरेंगे हम। तो सेकंड सेट Second phase के अंदर जो हमने डिटेल भरनी है वो इस प्रकार से है। जो हमने एप्लीकेशन पेज भरा था जिसमें पर्सनल डिटेल भरी थी, उसमें हमने और भरना है डिटेल, वो ये है कि आप अगर गर्ल्स कैंडिडेट हैं तो सिंगल हैं, या फिर इसमें आप गर्ल्स कैंडिडेट हैं तो सिंगल हैं क्या, ये भरना है। इसके बाद में प्लेस ऑफ रेजिडेंस भरना है। इसके बाद में माइनॉरिटी भरनी है अगर आप माइनॉरिटी से बिलोंग करते हैं तो। उसके बाद में रिलीजियस माइनॉरिटी भरनी है और मोड ऑफ प्रिपरेशन भरना है कि आप तैयारी कैसे कर रहे हैं। तो ये पर्सनल डिटेल में आपने भरना है एप्लीकेशन पेज के कॉलम में। इसके बाद में एजुकेशनल डिटेल जहां हमने ट्वेल्थ की भरी थी वहीं फिर हमें एजुकेशनल डिटेल भरनी है टेंथ की। उसके अंदर पास स्टेटस भरना है। इसके बाद में year of passing oblique appearing भरना है, क्वालिफाइंग एग्जाम भरनी है, प्लेस ऑफ स्कूलिंग भरना है, टाइप ऑफ स्कूल कॉलेज, इसके बाद में क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन स्टेट भरना है, इसके बाद में क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन डिस्ट्रिक्ट भरना है इसमें। इसके बाद में हम इसमें आगे भरेंगे स्कूल बोर्ड भरेंगे, इसके बाद में रिजल्ट मोड भरेंगे, maximum grade point CGPA obtain भरेंगे। तो ये इस प्रकार से टेंथ की और इलेवेंथ की डिटेल हमने भरनी है। इलेवेंथ की डिटेल में भी सेम यही है, total marks, obtain marks, marks percentage, roll number, school college का नाम, एड्रेस और स्कूल कॉलेज का पिन कोड। तो ये टेंथ की और इलेवेंथ की डिटेल हमने बाद में भरनी है। अभी फर्स्ट फेज में हमने ट्वेल्थ की डिटेल ही भरी थी। इसके बाद में एडिशनल डिटेल में हमने place of birth, state, district, father qualification, इसके बाद में father occupation, father annual income, इसके बाद में आगे भरनी है ये पर्सनल यानी कि पेरेंट इनकम Details में है, ये मदर ऑक्यूपेशन है, मदर एनुअल इनकम है, इसके बाद में गार्जियन क्वालिफिकेशन है, गार्जियन ऑक्यूपेशन है, इसके बाद में गार्जियन एनुअल इनकम है। तो ये इसमें पेरेंट इनकम Details में फिल करनी है Second phase में। इसके बाद Second phase में आपको Documents भी upload करने हैं। तो सबसे पहले Category certificate आपको upload करना है। Category certificate में जैसे E W S, O B C, S C, S T, इस प्रकार की अगर इनमें से कोई आपकी कैटेगरी है तो आपको Category certificate upload करना है। तो जिन कैंडिडेट के पास में Category certificate है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो upload कर सकते हैं। जिनके पास नहीं है तो एग्ज़ाम देने के तुरंत बाद बनवा लें। ये हर एक स्टेट में तकरीबन तीन चार पाँच दिन में बन जाता है। तो आपका एग्ज़ाम ट्वेल्व सितंबर को हो जाएगा, तो उसके बाद में आपको समय मिल जाएगा रिजल्ट आने तक। तो रिजल्ट आने तक ये आपको डिटेल भरनी है Second phase की, तो आप इसको बाद में बनवा सकते हैं। अभी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, अभी आप कैटेगरी फिल कर दें इसमें, इसको अभी उसको बाद में upload करना है। तो आप जैसे ही नीट का एग्ज़ाम दे लेंगे उसके बाद में आप ये सर्टिफिकेट बनवा लें।
अपना Category certificate, आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। इसके बाद में जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं वो भी अपना सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं, वो भी उनको upload करना है। इसके बाद में टेंथ का सर्टिफिकेट upload करना है और इसमें सिटीजनशिप सर्टिफिकेट upload करना है जो एब्रोड से कैंडिडेट हैं, जो एब्रोड के कैंडिडेट हैं उन्हीं को ये सिटीजनशिप सर्टिफिकेट upload करना है। तो इस प्रकार से ये डिटेल डिटेल आपको फिल करनी है Second phase के अंदर। अब इसमें नीचे एक नोट दिया गया है, इसमें लिखा है कि जो स्टेट आपका इसमें मांगा जा रहा है डिटेल में, ये सिर्फ इंफॉर्मेशन के लिए मांगा जा रहा है, इसमें डोमिसाइल का कोई चक्कर नहीं है। डोमिसाइल के लिए आप जिस भी कंडीशन में, जिस डोमिसाइल के लिए एलिजिबल हैं, जिस स्टेट के लिए आप वहां अप्लाई कर सकते हैं। ये सिर्फ आपका स्टेट की इंफॉर्मेशन है कि आप कौन से स्टेट हैं, डोमिसाइल की इसमें कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। इसमें आप इसको डोमिसाइल नहीं मान के चलें कि अगर हम जो स्टेट दे रहे हैं हमारा क्या वही डोमिसाइल हो जाएगा, हम उसी स्टेट से काउंसलिंग करवा सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है इसमें डोमिसाइल का। ये सिर्फ आपकी इंफॉर्मेशन के लिए स्टेट पूछा जा रहा है। तो ये एक थोड़ी सी जानकारी थी कि आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है नीट का वो टू फेज में है। फर्स्ट फेज आपको सेवन्थ अगस्त ट्वेंटी वन तक कंप्लीट करना है और Second phase है वो नीट का रिजल्ट डिक्लेयर होने से पहले आपको कंप्लीट करना है, या फिर आप स्कोर कार्ड डाउनलोड करेंगे तब आपको पूरा कंप्लीट करना है। तो आपको अभी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप फर्स्ट फेज कंप्लीट कर लें, उसके बाद आराम से एग्ज़ाम दें और उसके बाद Second phase के बारे में मैं आपको डिटेल में बता दूंगा। तो दोस्तों ये जानकारी थी एनटीए के एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।